उद्धारण 6 एक वृत की दो जीवाएं PQ और RS समांतर है और AB जीवा PQ का लंब समधिवाजक है सिद्ध कीजिये की AB जीवा RS को भी समधिवाजित करती है हल हम जानते है कि वृत की जीवा का लंबारधक वृत के केंदे से होकर जाता है AB जीवा PQ का लंब समधिवाजक है इसलिए AB वृत के केंद्र से होकर केंद्र से होकर जाएंगा अब क्योंकि AB वृत के केंद्र से होकर जाएंगा और हमारे पास राप्त है AB लंब है PQ से और Burke समानतर है RS से इससे हम कह सकते हैं कि AB लंब है PQ से और Burke समानतर है RS से तो हम यह कह सकते हैं कि AB भी लंब है RS से AB भी लंब होगा रिखाकंड आरेस से अतहा अतहा एबी लंब है आरेस से और एबी विरित के केंद से ओकर जाता है एबी हमारा लंब है आरेस से और एबी विरित के केंद से होकर जाता है इसलिए हम यह कह सकते है कि एबी जीवा आरेस का भी लंब समदिभाजक होगा आरेस का भी लंब समदिभाजक करेंगा कुना हम देखते हैं हमारे पास हम जानते है कि विरित का जीवा का लंब हारदक विरित के केंद से होकर जाता है अब जीवा पी क्यू का लंब समदिभाजक है इसलिए हम यह कह सकते है कि एबी विरित के केंद से होकर जाएगा अब एबी समानतर है आरेस से और पी क्यू समानतर है आरेस से इससे हम यह कह सकते हैं कि एबी जो है हमारा आरेस से लंब है एबी लंब है आरेस से आता हम एबी लंब है आरेस से और एबी विरित के केंद से होकर जाता है इसलिए एबी जीवा आरेस का भी लंब समदिभाजक होंगा आता हम एबी जीवा आरेस का भी लंब समदिभाजक करेंगा यह ही सुधारान का हल होगा करके देखें पांच एक्स देज्जा वाले वृत्त के केंद्र से छे एक्स लंबाई की जीवा पर डाले गए लंब की लंबाई ग्याद कीजिए